हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ गोभी, शलगम और गाजर का अचार, जिसके लिए एक किलो गाजर लिया मैंने और एक किलो शलगम और एक किलो ही गोभी लूँगी। तीनों को अच्छे से छील के अभी मैं इसको काट लूँगी। इसको किसी भी शेप में आप काट सकते हो तो मैंने इस शेप में काटा है। तो अब इन तीनों चीज़ों को मैं इकट्ठा करके वॉश कर लूँगी चार से पाँच बार, जो अच्छे से ये साफ़ हो जाए। ये देखो मैंने इस साइज़ में गोभी काटी है और गाजर और शलगम इस साइज़ में काटे हैं। आपको जैसे भी आप लाइक करते हो वैसे भी काट सकते हो। इसका टेस्ट अच्छा ही आएगा, अचार बनकर अच्छा ही तैयार होगा आपका। तो अब इसे अच्छे से वॉश करने के बाद इसे गर्म पानी से दो बार वॉश करूँगी और इसे गर्म पानी में डिप करके रखूँगी दो तीन घंटे के लिए। जो वेजिटेबल्स हैं वो हमारी सॉफ्ट हो जाएँगी। ये देखो फ्रेंड्स, दो तीन घंटे बाद मैंने इसको निकाल लिया। अब इसे मैं धूप में डालूँगी सूखने के लिए। ये देखो दो तीन घंटे के लिए इसे धूप में रखूँगी, इसका पानी जो है अच्छे से वो सूख जाए। तो इसमें कोई भी नमी नहीं रहनी चाहिए। अब कढ़ाई रखी है मैंने, उसे मोटी इलायची एक और दो छोटी इलायची, एक चम्मच जीरा और एक चम्मच सौंफ का ये डाल के साथ में डालूँगी इसके राई और साथ में जाएगा इसके दालचीनी और काली मिर्ची के दस से बारह दाने डालूँगी, इसमें ऐड करूँगी और इन सबको हल्का सा ब्राउन होने तक इसे भूनूँगी। हल्की सी इसमें महक आ जाएगी, इसका कलर चेंज हो जाएगा, हम इसे निकाल लेंगे और इसे ठंडा करके इसे मिक्सी जार में डाल के इसका एक, इसमें एक रतन जोत डालूँगी मैं एक पीस, जिससे इसका कलर अचार का बहुत अच्छा आएगा, रेडिश में आता है। ये सरसों का तेल मैंने कढ़ाई में डाल दिया है, जब तक ये गर्म हो रहा है तब तक मैं ये गुड़ लिया है मैंने, तो इसको अच्छे से क्रश कर कर इसमें सिरके के दो तीन चम्मच डाल दूँगी और इसे डिप करके रख दूँगी सॉफ्ट होने के लिए। ये देखो दो चम्मच मैंने डाल दिए। अब तेल हमारा गर्म हो गया, उसमें हींग डालूँगी एक चम्मच और सबसे पहले मैं डालूँगी इसमें लहसुन। तो लहसुन मैंने इसको हल्का सा पहले ब्राउन करूँगी। देखो वो लहसुन हो गया ब्राउन। छः मैंने प्याज लिए थे जिसे अच्छे से क्रश कर लिया मैंने और अब उसको ब्राउन होने तक भूनूँगी। हल्का सा ब्राउन हो जाए तो उसमें ऐड करूँगी अदरक, वो भी क्रश करके डाला हुआ है मैंने। अब इसे ब्राउन होने तक हम हल्का सा मसाले को भुनेंगे। मसाला जो हमारा घी छोड़ गया, इसमें सबसे पहले मैं डालूँगी नमक टेस्ट के हिसाब से। पहले वाइट नमक डाला है, फिर उसके बाद आप काला नमक इसमें ऐड करें और लाल मिर्ची, और साथ में एक चम्मच हम इसमें डालेंगे देगी मिर्च का। इससे जो इसका रंगत है बहुत अच्छी बनेगी। अब इसमें डालेंगे जो हमारे ड्राई मसाले हमने बना के रखे थे वो सब इसमें ऐड कर कर मसाला दो चार मिनट के लिए भुनेंगे। देखो फ्रेंड्स, अच्छे से मसाले को भुनेंगे। ये मेरी जो वेजिटेबल्स हैं धूप में डाली थी वो अच्छे से सूख गई हैं। अब इसको मैं इसमें ऐड कर दूंगी मसाले में।
देखो फ्रेंड्स, इसको अच्छे से सबको डाल के दो चार मिनट इन मसालों के साथ भूनूँगी। दूसरी ओर मैंने जो ये सिरका और गुड़ रखा था, इसको मेल्ट करूँगी थोड़ा सा गैस पे। तो ये देखो, ये मेल्ट हो गया। इसको ठंडा होने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे। अब सारी सब्ज़ियाँ देखो मैंने अच्छे से मिक्स कर दी हैं। ये देखो, ये हल्की सी और सॉफ्ट हो जाएँगी तो दो चार मिनट इसे गैस पे पकाएँगे। अब इसको हम रख देंगे ढक के। ये दो दिन बाद अच्छे से अपना कलर छोड़ेगी और अचार जो है हमारा दो दिन तक बनकर ऐसा तैयार हो जाए।